नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। विंटर में अगर आप अपने गार्डन को कलरफुल करना चाहते हैं और हैवी ब्लूमिंग plant चाहते हैं तो गुलदाउदी आपके लिए एक बहुत बढ़िया चॉइस है दोस्तों। इसका बहुत सारा वेरिएंट आता है और आप कोई भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपका मिनी, लार्ज, पॉम-पॉम और आपका स्पाइडर, स्नोबॉल, बहुत सारा वैरायटी आता है। लेकिन ये जो वैरायटी आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है आपका पॉम-पॉम पूना वैरायटी। ये दोस्तों आपका शॉर्ट हाइट में फूल देता है और फूल देख सकते हैं, पेटल काउंट भी ज़बरदस्त रहता है। बात करेंगे दोस्तों गुलदाउदी के केयर के बारे में और इससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल हम कैसे ले सकते हैं इसके बारे में। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला है दोस्तों गुलदाउदी का पॉटिंग मिक्स। ये बहुत ज़रूरी रहता है। पॉटिंग मिक्स अगर आपका अच्छा है तो plant ऊपर से ज़रूर अच्छा दिखेगा। रूट ग्रोथ इसका जितना अच्छा होगा plant उतना हेल्दी रहेगा और फूल भी ज़्यादा देगा दोस्तों। पॉटिंग मिक्स इसका आप लीजिए थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल और उसमें थर्टी परसेंट सैंड मिला लीजिए। सैंड मिलाना क्यों ज़रूरी है दोस्तों, पानी ये ज़्यादा होल्ड होने से पसंद नहीं करता है और पोरस मीडिया में इसका रूट ग्रोथ होता है, तो सैंड मिलाना ज़रूरी रहता है। उसमें मिला दीजिए आप टेन परसेंट के करीब कोकोपीट। कोकोपीट मिलाने से दोस्तों मॉइस्चर होल्ड होकर रहता है और रूट को भी ठंडक मिलता है। और दोस्तों पानी अगर आप एक दिन कभी देना भूल जाते हैं तो कोकोपीट अगर रहता है तो वहाँ से रूट पानी ले लेता है। थर्टी परसेंट के करीब आप लीजिए वर्मी कंपोस्ट, सड़ा हुआ गोबर का खाद है तो वो भी चलेगा दोस्तों। तो इन सभी को आप अच्छे से मिला लीजिए। उसमें डाल दीजिए बोन मील एक चम्मच और आपका नीम केक पाउडर है तो उसको एक चम्मच आप डाल सकते हैं। और डीएपी दोस्तों कुछ आधा चम्मच के करीब ले लीजिए और उसको मिक्स करके रखिए चार पाँच दिन पानी दे के मॉइस्ट करके उसको रखना है और उसी मीडिया में आपको गुलदाउदी लगाना है दोस्तों सात आठ दिन के बाद। स्टार्टिंग स्टेज में आपका fertilizer का रोल बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, तो स्टार्टिंग fertilizer आप दे सकते हैं दोस्तों डीएपी, डाई एमोनियम फॉस्फेट, या फिर आपका अगर बारह इकसठ जीरो जीरो है Npk का, वो थोड़ा कॉस्टली आता है, वो भी आप दे सकते हैं एक लीटर पानी में एक चम्मच। और डीएपी अगर देना चाहते हैं तो पानी में घोल के भी दे सकते हैं, एक लीटर पानी में आधा चम्मच। और दाने के हिसाब से अगर दे सकते हैं तो अगर आपका बारह इंची का गमला है तो उसमें आप छः दाने तक दे सकते हैं दोस्तों। ये एक बहुत ज़रूरी बात है। और नेक्स्ट पॉइंट है हमारा पिंचिंग। पिंचिंग आप जितना करेंगे उतना ब्रांच निकलेगा दोस्तों। और स्टार्टिंग स्टेज में अगर आप पिंचिंग करते हैं तो बहुत फ़ायदेमंद रहता है। और बर्ड आपको नवंबर या फिर दिसंबर में लेना होता है। दिसंबर में अगर लेते हैं बर्ड तो बहुत अच्छा है, अगर आप बहुत पहले लगाए हैं तो नवंबर से भी बर्ड ले सकते हैं। जैसे कि मेरा उसमें फूल आ गया है, इसमें देखिए फूल नहीं आया वक्त क्योंकि मैं पिंचिंग करता रहता हूँ। ये देखिए यहाँ पे पिंचिंग हुआ है तो दो तीन ब्रांच निकला है और बर्ड आपको दिख जाएगा ऊपर तो भी आप पिंचिंग कर सकते हो। और दिसंबर में अगर आप फूल लेते हो तो ठंड रहता है दोस्तों, फूल लास्टिंग भी करता है, उसका शेप साइज कलर एक्चुअल आता है। नेक्स्ट हमारा इम्पोर्टेंट पॉइंट है दोस्तों डिजीज फ्री। डिजीज फ्री इसे रखना है। यहाँ पे अगर आपका लिप कटर या फिर कुछ कुछ एफिड्स लगते हैं वो लगेंगे तो पत्ता मुड़ जाएगा आपका, पत्ता सीधा नहीं आएगा और बर्ड भी दोस्तों सीधा नहीं खुलेगा। तो डिजीज फ्री रखना है इसको, इसलिए आप सुपर सोनाटा का स्प्रे कीजिए हर सात दिन में एक बार। और आता है दोस्तों आपका ये इमिडाक्लोप्रिड, उसे भी हर सात दिन में आप अल्टरनेट करके स्प्रे कर सकते हैं। पंद्रह दिन में ये एक बार और उसको एक बार, सात सात दिन में आपको स्प्रे करना है दोस्तों। तो प्लांट देखिएगा आपका डिजीज फ्री रहेगा। और गुलदाउदी में ब्लैक स्पॉट भी आता है दोस्तों, पत्तों में अगर ब्लैक स्पॉट आता है तो आप इवनिंग में पानी कम कर दीजिए, और ज़्यादा अगर पानी होल्ड होकर रहता है तो ये प्रॉब्लम होता है। तो फंजीसाइड का आप स्प्रे कर सकते हैं सात दिन में एक बार। सांप आता है कार्बेंडाजिम मैंकोजेब, उसे आप स्प्रे कर सकते हैं दोस्तों। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा स्टार्टिंग ग्रोथ। स्टार्टिंग ग्रोथ अगर इसको अच्छा मिल गया दोस्तों तो प्लांट ऑटोमेटिक आपका अच्छा आएगा। और ये दोस्तों हर सात आठ दिन में fertilizer चाहिए इसको, तो इसको Npk जो आता है उन्नीस उन्नीस उन्नीस, वो अगर बर्ड दिख जाए तो उसके बाद आपको डालना है। तो हर सात दिन में आप ये डालिए मस्टर्ड के लिक्विड के साथ। सरसों की खली जो आता है उसको आप भिगो दीजिए पानी में, और आप ले सकते हैं दस लीटर पानी में करीब ढाई सौ ग्राम, और उसे चार दिन रख दीजिए दोस्तों। उस पानी से बदबू आएगा, थोड़ा स्मेल आएगा। उसी पानी को आप डालिए डीएपी के साथ या फिर Npk उन्नीस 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 के साथ मिला के, तो देखिएगा आपके गुलदाउदी में ग्रोथ और कलियां बहुत सारा आएगा दोस्तों। सनलाइट की बात करें तो फुल सनलाइट में इसे रखिए, डिजीज फ्री रहेगा, ग्रोथ भी अच्छा आएगा। और गमले को हमेशा घुमाते रहिए, क्योंकि अगर एक तरफ आप गमला रखेंगे तो एक तरफ ग्रोथ आता है दोस्तों। सनलाइट हर तरफ से इसको मिलना चाहिए। और कुछ नहीं है, बस इसे आप छड़ी का सपोर्ट दे दीजिए जब फूल आया हुआ हो तो ये दोस्तों बहुत अच्छे से ग्रो करता है और झुकता भी नहीं है। अब फूल जब आ जाए तो फूल के ऊपर पानी आपको नहीं देना है, और वाटरिंग आपको सुबह और शाम को करना है, दोनों टाइम। फूल जब आया हुआ हो इसमें वाटरिंग का की कमी मत कीजिएगा। यहाँ पे देखिए साइड में मैं छड़ी का सब सपोर्ट दे दिया हूँ। और प्लांट ऐसे में क्या होता है दोस्तों, टूटता नहीं है, नहीं तो फूल जब हैवी रहता है तो ब्रांच टूटने का खतरा रहता है। और कुछ नहीं है दोस्तों, आप भी गुलदाउदी में अगर इतना काम करेंगे तो मास्टर बन जाएंगे और आपके घर में भी बहुत सारा गुलदाउदी का फूल खिलेगा। इसे अभी भी आप लगा सकते हैं, नवंबर चल रहा है तो ये करीब आपका पचास से साठ दिन लगाएगा फूल आने में, तो आप जनवरी में फूल ले सकते हैं दोस्तों। इसका बहुत सारा कलर और वेरिएंट आता है, आप हर कलर का ला के लगाइए, गार्डन आपका कलरफुल लगेगा दोस्तों। तो ये था एक छोटा सा वीडियो गुलदाउदी के ऊपर। वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए पौधों के साथ। नमस्कार।